नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डौक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि RebleHD Capsule का उपYोग किन कंडिशन्स में किया जाता है RebleHD Capsule को कैसे लेना चाहिए और RebleHD Capsule की वज़स से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं RebleHD Capsule पेट में उत्वपन होने वाले एसिट की मात्रा को कम करता है RebHD capsule का उपयोग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बध़जमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर RebHD capsule का उपयोग किया जाता है जैसे दर्द को कम करने के लिए उप्योग की जाने वाली दवाओं की वज़ध से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन side effects को रोकने के लिए भी आपका Dr. Reblet D capsule को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सलाह दे सकता है। ज्यादातर एंटिबायोतिक दवाओं के सामान्य side effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है। इसलिए एंटिबायोतिक दवाओं की वज़े से ये side effects ना हो। इसलिए आपका Dr. Reblet D capsule को एंटिबायोतिक दवाओं के साथ भी लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा Reblet D capsule का उपयोग कुछ medical conditions जैसे gastric ulcer, acid reflux और Jolinger Ellison syndrome को treat करने के लिए भी किया जाता है। Jolinger Ellison syndrome एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है। Reblet D एक brand name है, Reblet D capsule के अंदर दो दवाओं का combination होता है, Reblet D capsule के अंदर salt composition Rabiprazole और Domperidone होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम discuss करेंगे की Reblet D capsule की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Reblet D capsule की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ % व्यक्तियों में Reblet D capsule की वज़े से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं। जैसे पेट में दर्द, पेट से गैस निकलना, मुमें सूखापन, सिरदर्द, शरीर की मासपेसियों या जोडों में दर्द होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती हैं। इसके अलावा Reblet D capsule की वज़े से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती हैं। लंबे समय तक Reblet D capsule का सेवन करने से, यानि कई महीनों या कई सालों तक Reblet D capsule को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B 12, कैलशियम, आइरन और मैगनेशियम की कमी हो सकती हैं। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना Reblet D capsule को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार Reblet D capsule को लेने से औस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। औस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर व अंदर से खोकली हो जाती है। Reblet D capsule की वज़े से औस्टियोपोरोसिस तभी होता है, जब Reblet D capsule का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से Reblet D capsule को ले रहे हैं, तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए। ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैलशियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए। और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की रेबलेट्डी कैपसूल को कैसे लेना रेक्मेंडेर होता है। 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर रेबलेट्डी कैपसूल को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं। रेबलेट्डी कैपसूल को खाना खाने से कम से कम एक घंते पहले लेना चाहिए। रेबलेट्डी कैपसूल का सेवन करना रेक्मेंडेर नहीं है। लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रेबलेट्डी कैपसूल को लेने की सलाह दे सकता है। इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को रैबलेटरी कैपसूल को नहीं लेना चाहिए.